नमस्कार, मैं संजय सनम यूट्यूब के सभी व्यूवर्स का हृदय से अभिवादन करता हूं। व्यूवर्स, आज बात फिर तेरापंथ समाज की और उस संविधान संशोधन पर की। आज तो परीक्षा की घड़ी है। जैसा कि आप जानते हैं कि आज बेंगलोर में करीब पाँच बजे वो वार्षिक बैठक होनी है। संभावना है कि वोटिंग भी हो सकती है। व्यूवर्स, कोलकाता में मैंने कुछ इंटरव्यूज लिए थे। आपको अगर याद होगा कि सत्तासी वर्षीय बुजुर्ग जाने पहचाना तेरापंथ समाज का एक नाम श्रीमान अभय सिंह जी सुराणा का भी मैंने इंटरव्यू लिया था। उसके बाद मैं जोधपुर और सिरियारी आचार्य भिक्षु के धम्म जागरण में चला गया था। उस वक्त एक घटना हुई, जब अभय सिंह जी से हमने साक्षात्कार लिया था तब उन्होंने इस प्रस्ताव का विरोध करते हुए एक बात कही थी, बड़े दर्द से कहा था कि मेरा शरीर अस्वस्थ है, मैं वहां जाकर वोटिंग में भाग नहीं ले सकता, लेकिन मैं समाज से अपील करता हूं कि इस प्रस्ताव का विरोध करें, इस प्रस्ताव को निरस्त करें। लेकिन आश्चर्यजनक बात यह है कि जो अपनी शारीरिक अस्वस्थता की वजह से वहां नहीं जा सके, लेकिन जब उन्होंने माहौल देखा कि समाज से कोई व्यक्ति आगे आकर के कानूनी यानी अदालत के दरवाजे पर ले जाकर के इसको खारिज करवाने की कोशिश नहीं कर रहा है, तब अभय सिंह जी सुराणा अदालत के दरवाजे पर अपनी अपील को लेकर के चले जाते हैं और अदालत से जो आदेश मिलता है उसमें एक आठ नवंबर की तारीख मिलती है केस की सुनवाई की। बात यह है व्यूवर्स कि सत्तासी वर्ष के बुजुर्ग समाज के प्रति अपने दायित्व को बेखौफ निर्भीकता के साथ निभाते हैं और समाज के कुछ युवा, कुछ प्रबुद्ध, कुछ अनुभवी लोग टुकर टुकर इस तमाशे को मौन मुख सहमति देते हुए देखते रह जाते हैं। यह बड़ा सवाल है। आज जब मैं कलकत्ता पहुंचा हूं तो आज फिर मैं उन्हीं का साक्षात्कार लेने के लिए आया हूं, क्योंकि दो तीन घंटे के बाद वहां पर आ, मीटिंग भी होनी है, वहां पर वोटिंग भी होनी है। परिणाम चाहे कुछ भी हो, लेकिन किसी व्यक्ति ने प्रयास तो किया है और उस प्रयास को सलामी मिलनी चाहिए। सच जानिए, इंटरव्यू के साथ मैं उन सुराणा साहब को सलाम करने के लिए भी आया हूं। तो आज का इंटरव्यू आप देखिए कि सुराणा साहब ने जो ये अदालत की मुहिम चालू की है, क्या ये यहीं तक है या इसे आखिरी मोड़ तक ले जाएंगे, परिणाम तक ले जाएंगे, ये जानना जरूरी है, क्योंकि ये संदेश बड़ा है। तो चलिए चलते हैं अभय सिंह जी सुराणा से मुलाकात करते हैं और उनका दिल, उनका बयान क्या कहता है, क्योंकि आज उनका बयान समाज पर बहुत असर डालेगा। कुछ लोग जो चुप हैं, खामोश हैं, वो आवाज देने के लिए मजबूर होंगे और कुछ लोग हो सकता है कि वोट देने के वक्त अगर उनके पास कोई व्हिप भी आया है तो वो समाज के लिए सोचने को मजबूर होंगे। चलिए मेरे साथ अभय सिंह जी सुराणा के पास।
व्यूअर्स देख रहे हैं कैमरे में अभय सिंह जी सुराणा हमारे साथ कैमरे की स्क्रीन पर। सुराणा साहब प्रणाम।
नमस्कार।
आपने तो सर कमाल कर दिया, आपने कमाल कर दिया कि पूरा समाज देखता रह गया और सत्तासी वर्ष की इन बूढ़ी हड्डियों ने यह बता दिया कि जुनून किसे कहते हैं, जज्बा किसे कहते हैं और जोश किसे कहते हैं।
क्या
आपने समाज को एक नई राह दिखा दी। सुराणा साहब, आपका इंटरव्यू मैंने लिया था, उस वक्त आपने विरोध किया था, आपने कहा था कि मैं शारीरिक रूप से अस्वस्थ हूं, मैं जा नहीं सकता, लेकिन आपने अदालत के दरवाजे तक जाकर के अपनी जो कोशिश दिखाई है, समाज से भरपूर सराहना आपको मिल रही है। मेरे पास कई फोन कॉल्स, कई मैसेज आए हैं जो आपको सलाम कर रहे हैं और वो सलाम करने वाले मैसेज मैं आप तक पहुंचाने के लिए आया हूं कि समाज आज आपको सलाम कर रहा है। सुराणा साहब, मेरा सवाल यह है कि आपने अदालत की ये मुहिम तो शुरू कर दी, लेकिन ये क्या यहीं तक रहेगी या इसे अंजाम तक ले जाएंगे?
मैं इसे अंजाम तक ले जाऊंगा और आवश्यकता पड़ी तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक भी ले जाऊंगा,
आवश्यकता पड़ी तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक भी ले जाएंगे।
कोर्ट भी ले जाऊंगा।
ये सुराणा साहब इस जोश के साथ ये कह रहे हैं। सर, मन में क्या चल रहा है?
मन में ये चल रहा है कि जिस संस्था को मेरे पूर्वजों ने और मैंने खुद स्वयं और मेरे बड़े भाई विजय सिंह जी ने अब सींचा, उसकी हर ईंट पर नाम लिखा हुआ मिलेगा तो मैं ईंट से ईंट भी बजा दूंगा।
हम्म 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 ईंट से ईंट भी बजा दूंगा। अगर बात समाज की सुरक्षा की आई और अगर जंग भी करनी पड़ी तो फिर ईंट से ईंट भी बजा दी जाएगी। अभय सिंह जी सुराणा, कोई खास बात अभय सिंह जी आपके बारे में हमने सुना है सर कि आचार्य श्री तुलसी के जमाने में जो एक अग्नि परीक्षा का जो एक विवादास्पद एक घटना हुई थी, उसमें आप आचार्य श्री तुलसी के सुरक्षा कवच की दीवार बनकर के खड़े हो गए थे। आज फिर आप समाज की सुरक्षा की दीवार बनकर के खड़े हो रहे हैं, ऐसा लग रहा है।
मैं तो बहुत छोटा आदमी हूँ, मैं सुरक्षा क्या हूँ, मैं तो समाज की भलाई चाहता हूँ।
समाज की भलाई चाहता हूं। खास मैसेज देना चाहेंगे सुराणा साहब?
मैं मैसेज ये देना चाहूँगा कि हर एक आदमी को इसका विरोध करना चाहिए।
आज मीटिंग है, हो सकता है वोटिंग भी हो।
वो हो जाए, किंतु कोर्ट में मैंने केस कर दिया है जिसकी तारीख आठ नवंबर पड़ी है।
आठ हम्म
उस समय इंजंक्शन मुझे अवश्य मिलेगा और न भी यदि मिले तो मैं हाई कोर्ट जाऊंगा और यदि आवश्यकता पड़ी तो सुप्रीम कोर्ट तक इस केस को ले जाऊंगा।
हम्म
क्यों कि इस मामले में मतलब कि इतना अड़ंगा है कि एक आदमी दो आदमी मिलकर के पूरी संस्था को हड़प लेना चाहते हैं।
हम्म हम्म एक आदमी, दो आदमी, यानी चंद लोग मिलकर के पूरी संस्था या पूरे समाज पर आधिपत्य कर लेना चाहते हैं। ये बात अभय सिंह जी सुराणा कह रहे हैं और इसलिए आवश्यकता पड़ी तो ईंट से ईंट बजाने की बात भी यहां हो रही है। कोई खास बात सुराणा साहब, कोई मन में अगर कुछ और चल रहा हो?
और क्या चलेगा? मैं तो इस संस्था की भलाई चाहता हूँ, तेरापंथ की भलाई चाहता हूँ।
हम्म
मैं एक कट्टर तेरापंथी हूँ।
इस केस को आप लड़ रहे हैं और आखिर दम तक आप लड़ेंगे, परिणाम तक।
क्यों? यस, मैं कट्टर तेरापंथी भी हूँ और इसके लिए जी जान से इसके लिए तैयार रहूँगा।
हम्म जी जान से इसके लिए तैयार रहूंगा, यानी कदम जो आगे बढ़े हैं वो पीछे नहीं हटेंगे। लोग ये न समझें कि बस बात यहीं तक थी, यह तो खेल शुरू हुआ है साहब, देखते जाइए आगे होता क्या है। व्यूअर्स, आपको इस क्लिप के साथ अब एक ऐसी शख्सियत से मिला रहा हूं जिसके पास समाज भी है, जिसके पास कानूनी बेस भी है। अभय सिंह जी सुराणा के सुपुत्र श्रीमान जय सुराणा हमारे साथ कैमरे की स्क्रीन पर। आप हाई कोर्ट के जाने माने पहचाने अधिवक्ता हैं और सॉलिसिटर हैं। आपके पास कोर्ट केस का बड़ा अनुभव है। जय साहब, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत स्वागत। आप व्यस्ततम समय में से समय निकाल करके आए। और सर, सवाल यह है कि आपके पास इस केस के पेपर भी आपके पास आ गए हैं और महासभा का भी पत्र आपके पास मैं देख रहा हूं टेबल पर पड़ा है और कुछ आपके करेक्शन भी हैं। मुझे लगता है महासभा के पत्र को आपने बहुत गौर से पढ़ा है। क्या लगता है साहब, कोर्ट का पेपर क्या कहता है और महासभा का जो ये नोटिस था उसमें क्या लगता है? जय सुराणा क्या कहना चाहते हैं?
लीगल एंगल के पहले मैं एक जरा सा सोशल एंगल की बात करना चाहूँगा।
जी जी।
तेरापंथ धर्म संघ एक गुरु एक विधान पर आधारित है,
जी जी जी।
पर अब ऐसा लग रहा है कि एक गुरु एक विधान के अलावा एक श्रावक और पूरा समाज हो रहा है।
हम्म हम्म
ये मैं इस तथ्य पे बोल रहा हूँ जो मैं नोटिस मेरे पिताजी ने मेरे को दी है और मैंने कल इसको देखा था।
हम्म हम्म
बाकी संशोधन अपनी जगह पे हैं। संशोधन नंबर ट्वेल्व सबसेक्शन फाइव, ये संशोधन अगर पारित होता है
हम्म हम्म हम्म
तो मैं कह सकता हूं अनफेटर्ड पावर एक व्यक्ति में जो प्रेसिडेंट बन जाएगा उसको मिल जाएगा, और वो अनफेटर्ड पावर इतना ज़्यादा होगा
हम्म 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 हम्म
कि गुरु एक तरफ और समाज का एक व्यक्ति एक तरफ।
हम्म व्यक्ति, मतलब पहले यह था कि गुरु सर्वोच्च है, लेकिन आप जिस पावर की बात कर रहे हैं उससे लगेगा कि कुछ लोग या वो व्यक्ति गुरु से भी ऊपर हो जाएगा। हो सकता है गुरु को भी उसके अंडर रहना पड़े।
मैं इसलिए कह रहा हूं कि वो अगर जीत जाते हैं तो दोबारा कैंडिडेट्स कौन आएंगे फ्यूचर में, संस्थाएं कैसे चलेंगी।
हम्म हम्म हम्म
आज तो हो सकता है I don't know, मेरे को इतना आइडिया नहीं है कि समाज में इनको किनका किनका इनको वो मिला हुआ है, जो भी आगे आना चाह रहे हैं, जो ये संशोधन लाना चाह रहे हैं।
हम्म हम्म नहीं, अब तक तो दो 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 थे कि जो प्रस्तावक और एक्सेप्टर की वजह से दो साइन होकर के कोई भी चुनाव में खड़ा हो सकता था।
अब तो यहाँ मैं पाँच पाँच दस दस देख रहा हूँ, बीस हो गए।
नहीं, बीस हो गए टोटल,
और बीस में भी जो बाकी संस्थाएं के जो प्रेसिडेंट्स हैं वो साइन एफिलिएटेड प्रेसिडेंट का सिग्नेचर होगा, तो वो सिग्नेचर कब होगा?
दस एफिलेटेड। हम्म
जो मेरे बनाए हुए आदमी करेंगे, मैं बोलूँगा वैसे करेंगे। कल मैं अगर प्रेसिडेंट बन जाऊँ तो मैं अपने तरीके से चलाऊंगा और अनफेटर्ड पावर आएगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
आज तो मैं हो सकता है कि इंडिविजुअल हूँ, मैं किसी का सहारा लेके ऊपर चढ़ रहा हूँ, कल मैं ही सहारा देने लगूंगा दूसरों को।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आपने बहुत बड़ा इशारा किया है व्यूअर्स, बात बहुत गहरी बता रहे हैं जय सुराणा जी कि जिस तेरापंथ समाज में एक गुरु के प्रति आस्था की बात रहती थी, उस गुरु का पावर ही कहीं ना कहीं खत्म हो रहा है। कुछ लोग उस पावर को सीज कर रहे हैं, उस पावर का अधिग्रहण कर रहे हैं। बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात जय सुराणा जी ने इस नोटिस के नंबर, सर कौन सा नंबर है ये?
ये ट्वेल्व सब क्लॉज फाइव है।
ट्वेल्व सब क्लोज फाइव।
और एक बात मैं और कहना चाह रहा हूँ उधर कि मैंने अपने जीवन काल में दो गुरुओं का सानिध्य पाया है।
हम्म जी।
अभी के गुरुदेव हमारे तीसरे गुरु हैं।
हम्म
दुख एक ही बात का लगता है कि पिछले दो तीन सालों में सुनने में आता है, देखते हैं कि चारों तरफ कोर्ट कचहरियाँ चलने चालू हो गई हैं।
हम्म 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 हम्म
व्यक्ति विशेष का नाम आता है और उस व्यक्ति विशेष के कारण
हम्म हम्म
समाज, चाहे गुवाहाटी हो, चाहे कलकत्ता हो, चाहे बॉम्बे हो, चाहे सिरियाली हो, हैदराबाद हो, जहाँ भी हो, ये कोर्ट कचहरियाँ बढ़ती जा रही हैं।
हैदराबाद हो। हम्म हम्म जी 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 जी।
अब अपने को भी समझना चाहिए, पूरे समाज को, ये सबको, कि ये क्या उचित है।
हम्म हम्म क्या ये उचित है? समाज में सामाजिकता रहनी चाहिए या विवाद कोर्ट कचहरी में जाने चाहिए? बहुत बड़ी बात है सर।
और
एक कोई जो ये कोर्ट का ऑर्डर है, एक वकील के रूप में आप तो अनुभवी हैं, इससे आज की जो मीटिंग है उस पर क्या इंपैक्ट पड़ सकता है?
देखिए, मैंने पूरा इसको देखा नहीं है, मैं ऑपरेटिव पोर्शन आपको बता सकता हूँ, एज I मैं पढ़ ही देता हूँ इसको।
जी जी जी। हम्म
How, however, issue show cause notice upon the defendants stroke respondents as to why the prayer for injunction shall not be granted against it within thirty days from the date of receipt of this notice.
hmm hmm Hmm
Plaintiff petitioner put requisite at once. ये नॉर्मल जो प्रोसीजर है।
हम्म
Matter has been listed for eighth November twenty nineteen.
मतलब आठ नवंबर को सुनवाई की बात है।
वापस सुनवाई के लिए आएगी कि भाई इंजंक्शन एप्लीकेशन में सुनवाई क्यों ना हो, और उस समय कोर्ट कोई भी विचार कर सकता है, जो
हम्म हाँ। हम्म अगर ये प्रस्ताव पारित भी कर दें तो कोर्ट चाहे तो रद्द कर सकता है।
या एकदम कर सकता है। कोर्ट को पावर है, अनफेटर्ड पावर, जैसे ये अनफेटर्ड पावर लेना चाह रहे हैं कोर्ट, हमारे देश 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 में सबको अनफेटर्ड पावर्स है, but within the law, within the framework, तो कोर्ट कुछ भी ले सकता है।
हम्म हम्म हाँ।
उसके बाद जैसे मेरे पिताजी ने कहा कि ऊपर भी तीन और लेयर्स हैं कोर्ट के, वो है, तो अगर वो दे, वो देखा जा सकता है।
हम्म हाँ हाँ, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है। हम्म
लेकिन एज मैं लास्ट में एक ही बात बोलना चाहता हूँ, एक पुराना काफी जाना माना एक लाइन है, power makes people corrupt and absolute power makes people absolute corrupt.
हम्म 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 मुहावरा है जी। hmm
तो ये अपने को देखना है, सोचना चाहिए समाज के लिए।
अरे बाप रे बाप, बहुत बड़ी बात है। जी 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 जी, बहुत बड़ी बात।
और इसके साथ।
जय सुराणा जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार। और बंधुओं, ये बहुत बड़ी बात जा रही है। ये समझिए कि कोलकाता के सुराणा भवन से, सुराणा निवास से, मैंगोलेन से अभय सिंह जी सुराणा और उनके पुत्र अभय सिंह जी ने अपने श्रावकत्व की बात कही और कोर्ट के दरवाजे तक चले गए समाज को बचाने के लिए। उनके सुपुत्र ने भी सामाजिकता की बात कही, हालांकि वकील हैं लेकिन सामाजिकता का डी एन ए उनके खून की रगों में है, उनकी रगों में है। इसलिए पहले उन्होंने सामाजिकता की बात की। उन्हें दुख इस बात का है कि जिस समाज में गुरु सर्वोच्च होता है, अब आने वाले दिनों में कुछ लोग सर्वोच्च हो जाएंगे और कहीं ऐसा ना हो कि गुरु को उनके अधीन काम करना पड़े। बहुत तकलीफ की बात ये इन्होंने कही। और जहां तक कानूनी बात है, कानूनी बात को भी उन्होंने पूरे अंदाज में कहा। यह मत समझिएगा अगर आपने आज प्रस्ताव पारित भी कर दिया तो वो प्रस्ताव पारित ही हो जाएगा, यह मत समझिएगा, क्योंकि कोर्ट में आपकी फाइल खुल गई है और लोग जग गए हैं, बात आगे तक जाएगी और सम्मानीय अदालत समाज के हित में कोई भी फैसला ले सकती है। तो व्यूअर्स, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, बेल नोटिफिकेशन आप तक आते रहें, बेल बटन को जरूर दबा दीजिएगा। बहुत बहुत आभार, शुक्रिया।